Hey friends, welcome to Asian Drama Station. आज मैं एक क्यूट सा Indonesian high school movie explain करूंगी जिसका नाम है Mariposa. तो बिना और देरी के स्टार्ट करते हैं। ये स्टोरी है cute and smart new transfer student Natasha Kailovi की, जिसे सभी आचा के नाम से जानते हैं। उसे अरवाना हाई स्कूल ज्वाइन किए बस चार मंथ्स ही हुए हैं। ये स्कूल ज्वाइन करने का उसका वन एंड ओनली रीज़न था यहाँ के साइंस ओलंपियाड टीम का पार्ट बनना, जो कि इस कंट्री का बेस्ट टीम है। आचा आई तो थी ब्रेन के लिए, बट then दिल बीच में आ जाता है। एक दिन उसे लाइब्रेरी में स्कूल का सबसे cold and arrogant boy Iqbal Guana दिखता है। पहली नज़र में ही उसे उससे लव हो जाता है। दिन रात बस उसे ही इम्प्रेस करने के बहाने ढूंढती रहती है। बंदा अपने लुक, स्मार्टनेस और अपने कोल्ड एंड एरोगेंट नेचर के वजह से स्कूल में कुछ ज़्यादा ही पॉपुलर है। गर्ल्स उस पर मरते हैं और वो हमेशा उनसे दूर ही रहता है। उसे बस स्टडीज में ही इंटरेस्ट है। आचा की फ्रेंड अमांडा को ये सब अच्छे से पता था। वो नहीं चाहती थी कि आचा हर्ट हो। वो उसे समझाती है कि वो बहुत कोल्ड हार्टेड है, उसे भूल जा, तू यहाँ साइंस ओलंपियाड सिलेक्शन के लिए आई है, बस उसी पर फोकस कर। आचा का दिल नहीं मानता। इकबाल को देखकर सीधे उसके पास जाती है, डायरेक्टली उसका नंबर मांगती है। वो थोड़ा कंफ्यूज होता है तो आचा अपने आप को इंट्रोड्यूस करती है, name, age, class, section, address सब बताती है। लास्ट में कहती है, बाय the way मैं सिंगल हूँ। इकबाल उसे इग्नोर करके जाने लगता है। वो पीछे जाती है, फिर से नंबर देने बोलती है। वो पूछता है क्यों चाहिए? वो कहती है टेक्स्ट और कॉल्स के लिए। वो मना कर देता है। वो फिर भी रिक्वेस्ट करने लगती है। वो कहता है तुम पागल हो क्या? वो कहती है नहीं तो, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। वो कहता है तो फिर ना बोलने के बाद भी बार बार नंबर क्यों मांग रही हो? वो डायरेक्टली कहती है क्योंकि मैं तुम्हें लाइक करती हूँ। इकबाल का फेस देखकर रियलाइज़ करती है कि ये कुछ ज़्यादा ही डायरेक्ट हो गया, बट अब जब बोल ही दिया है तो और छुपाने का क्या फ़ायदा। वो उसे बता देती है जब से उसने उसे लाइब्रेरी में देखा है तब से ही वो उसे लाइक करने लगी है। उसने चार मंथ तक वेट किया, अब वो बात को आगे बढ़ाना चाहती है, इसलिए उसे उसका नंबर चाहिए। ये सुनकर इकबाल उसे नंबर दे देता है। आचा ब्लश करते हुए कहती है मैं तुम्हें आज ही टेक्स्ट करूँगी। वो उसे डायरेक्ट कॉल करने बोलता है। आशा बहुत खुश हो जाती है। कुछ देर बाद ही उसे कॉल करती है। उसका पोपट हो जाता है क्योंकि वो नंबर एक रैंडम मसाज पार्लर का था। दोनों फ्रेंड्स हंसने लगते हैं। अमांडा उसे फिर से समझाने लगती है, उसे भूल जा, बट आशा के दिमाग में बात जाती ही नहीं। उल्टा उसे लगने लगता है कि इकबाल भी उसे लाइक करने लगा है। अमांडा समझ जाती है कि इसका कुछ नहीं हो सकता। Next day science olympiad team members के सिलेक्शन के लिए दूसरे स्कूल में एग्जाम लिया जाता है। अरवाना स्कूल के सभी स्मार्ट स्टूडेंट्स प्रेजेंट थे। आचा इकबाल को देखी जा रही थी। टीचर नोटिस करते हैं, उसे पेपर कंप्लीट करने बोलते हैं जो कि वो पहले ही कंप्लीट कर चुकी थी। तो सर उसे सबमिट करके बाहर जाकर सुंदर सुंदर नज़ारे देखने बोलते हैं। उसे नहीं जाना था, यहीं बैठना था। सर को भी इससे कोई प्रॉब्लम नहीं था। वो इकबाल को देखकर कहती है यहाँ के नज़ारे ज़्यादा सुंदर है।
वो उसे एक लुक देता है, देन अपना एग्ज़ाम लिखने लगता है। सभी के पेपर्स कंप्लीट हो जाते हैं, देन चेक भी हो जाते हैं। सर बेस्ट स्कोरर्स के नाम अनाउंस करते हैं। मैथ टॉपर जुना प्रतामा, केमिस्ट्री टॉपर हमारी आचा, फिजिक्स टॉपर इकबाल गुआना। इन तीनों को साइंस ओलंपियाड टीम के लिए सिलेक्ट किया जाता है। इकबाल के सिलेक्शन से आचा बहुत खुश होती है, कहती है तुम्हें नहीं लगता कि किस्मत भी हमें मिलाना चाहती है? वो हैंडशेक के लिए हाथ आगे बढ़ाती है। इकबाल कुछ नहीं करता, जुना हैंडशेक करता है। वो भी कुछ ज़्यादा ही खुश था कि तीनों एक ही टीम में हैं। देन आचा फिर से हाथ आगे करती है, तो इस बार वो अवॉइड नहीं कर पाता, हैंडशेक करने ही जाता है। आचा उसे अपना मोबाइल थमा देती है, नंबर देने बोलती है। वो कहता है दिया तो था। वो कहती है तुम्हारा नंबर चाहिए, मसाज पार्लर का नहीं। इकबाल मोबाइल जुना को देता है, कहता है तेरा नंबर मांग रही है दे दे। आचा को देखकर थोड़ा सा स्माइल करता है, देन चला जाता है। घर जाते टाइम अमांडा फिर से आचा को समझाती है, देख उस इकबाल के पास दिल नाम का चीज़ नहीं है, ऐसे बार बार उसके पीछे जाएगी तो हर्ट होगी। आचा मजाक में उसे भुलाने की एक्टिंग करने लगती है। इकबाल दिखता है, उसके पीछे भागती है। बस में उसके पास बैठना चाहती थी, बट इकबाल उसे नहीं बैठने देता। जुना बड़े प्यार से सीट ऑफर करता है, देन उसे चॉकलेट्स एंड चिप्स भी ऑफर करता है। वो एलर्जी का बहाना बनाती है, देन फिर से इकबाल से बात करने लगती है। वो इंटरेस्ट नहीं दिखाता तो चुपचाप अमांडा के साथ बैठ जाती है। अपनी फ्रेंड को ऐसे बार बार इंसल्ट होता देख अमांडा को बुरा लगता है। वो आचा को गिव अप करने बोलती है। हमेशा की तरह इस बार भी वो इकबाल पर गिव अप नहीं करना चाहती, उसके साथ फैमिली बनाने के सपने देखने लगती है। सभी अपने अपने घर पहुंच जाते हैं। इकबाल के डैड उसके टेस्ट स्कोर से बिल्कुल भी खुश नहीं थे। वो चाहते थे कि उनका बेटा सभी सब्जेक्ट में टॉप करे। वो उससे रिलेटिव के बेटे जिसे हाल ही में यूके के बेस्ट कॉलेज में पढ़ने के लिए scholarship मिला होता है उससे कंपेयर करते हैं। इकबाल को उसके जैसा बनने बोलते हैं। इकबाल हाँ बोलता है। देन अपनी मॉम के पिक की तरफ देखने लगता है। वहाँ आचा भी घर पहुँच जाती है। वो अपने मॉम के साथ रहती है। डैड साउथ कोरिया में जॉब करते हैं, साल में एक दो बार ही घर आ पाते हैं। मॉम कोरियन प्रैक्टिस करती है क्योंकि उन्हें साउथ कोरिया जाकर अपने हस्बैंड को सरप्राइज देना था, प्लस अपने फेवरेट के पॉप बैंड बीटीएस से भी मिलना था। मॉम उसे अपने बायस वी के बारे में बता ही रही थी, तभी नोटिस करती है कि आचा थोड़ी खोई खोई सी है। उसके बिना कुछ बताए ही मॉम बात समझ जाती है, कहती है आज भी उसका नंबर नहीं मिला ना। वो अपसेट हो जाती है। मॉम उसे गिव अप करने मना करती है। नेक्स्ट डे आचा के लव कन्फेशन वाली बात पूरे स्कूल में फैल जाती है। इकबाल के बेस्ट फ्रेंड्स गैलन और रियान उसे टीज करने लगते हैं। वो क्लियर कर देता है कि उसे डेटिंग वेटिंग में कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसे बस स्टडीज पर फोकस करना है। मॉर्निंग असेंबली के लिए सभी ग्राउंड पर आते हैं। रियान एंड अमांडा एक दूसरे को लाइक करते थे, बट अमांडा बात को आगे बढ़ाना नहीं चाहती। प्यार व्यार के चक्कर में फंसकर आचा की तरह अपने आप को हर्ट नहीं करना चाहती। इकबाल कहीं दिख नहीं रहा था तो आचा उसे ढूंढने लगती है। गैलन बताता है कि वो सिक रूम में है। आचा उसे इकबाल का नंबर मांगती है, देन उसे कॉल करती है। अननोन नंबर था तो वो समझ नहीं पाता, पूछता है कौन है। वो नाम नहीं बताती। बातें करते करते सिक रूम पहुंच जाती है। इकबाल पूछता है मेरा नंबर कहाँ मिला? वो बता देती है कि गैलन ने दिया। इकबाल पूछता है, मेरा नंबर तुमने क्यों लिया? वो कहती है, डेटिंग के लिए। तो क्या तुम मेरे बॉयफ्रेंड बनोगे? वो सीधे मना करके जाने लगता है। वो डोर लॉक कर देती है, परेशान होकर बैठ जाता है। वो बकबक करे जाती है, हम दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट मैच है, हमें डेट करना चाहिए। वो उसे चुप बैठने बोलता है। वो फिर भी कंटिन्यूसली बकबक करे जाती है। वो कहता है, बस हुआ, चलो अब चाबी दो, मुझे जाना है। वो नहीं देती। तभी टीचर दोनों को देख लेते हैं, बहुत गुस्सा होते हैं। डोर भी लॉक था तो और भी ज़्यादा गुस्सा होते हैं। इकबाल जल्दी से डोर ओपन करता है। टीचर पूछते हैं, मॉर्निंग प्रेयर स्किप करके तुम दोनों यहाँ अकेले क्या कर रहे हो? आचा बिना कुछ सोचे समझे डायरेक्ट कह देती है कि हम दोनों डेट कर रहे हैं। टीचर बेचारा वॉज लाइक, ये सब मुझे क्या देखना पड़ रहा है। दोनों को पूल क्लीन करने का पनिशमेंट दिया जाता है। आचा को बुरा लगता है कि उसके वजह से इकबाल को ये सब करना पड़ रहा है। वो सॉरी बोलती है। नोटिस करती है कि इकबाल थका थका सा लग रहा है, उसे जाकर रेस्ट करने बोलती है। वो नहीं जाता। दोनों मॉप लेकर झगड़ने लगते हैं। इकबाल परेशान होकर छोड़ देता है। आचा सीधे पूल में गिर जाती है, हेल्प के लिए चिल्लाने लगती है। इकबाल कहता है, मैंने भी मूवीज देखे हैं, सो ये सब एक्टिंग करना बंद करो। वो जाने लगता है। आचा के चिल्लाने की आवाज़ बंद हो जाती है। वो पीछे मुड़कर देखता है, आचा कहीं दिख नहीं रही थी। वो डर जाता है, सीधे पूल में कूद पड़ता है। डूबती हुई आचा को ऊपर लाता है। आचा अपने आंखें खोलती है, कहती है, देखा आ गए ना मुझे बचाने, मूवी के हीरो की तरह। इकबाल गुस्सा हो जाता है, कहता है, ऐसे मजाक कोई करता है क्या? जाने लगता है। थोड़ा जाकर ही बेहोश हो जाता है। अब आचा को लगता है कि वो एक्टिंग कर रहा है, बट देन देखती है कि वो सच में डूब रहा है। जल्दी जाकर उसे जैसे तैसे ऊपर लाती है। वो अभी भी बेहोश था। आशा को समझ नहीं आता कि उसे क्या करना चाहिए। पास ही रखे गाइडलाइंस को फॉलो करके सीपीआर देने लगती है। पहले चेस्ट को पंप करती है, बात नहीं बनती तो माउथ टू माउथ एयर देती है, तो उसे होश आ जाता है, उठकर वहां से चला जाता है। आशा को ठंड लग जाती है, बीमार पड़ जाती है। मॉम उसका ख्याल रखती है। आशा को फील होने लगा था कि इकबाल उसे कभी लाइक नहीं करेगा। मॉम उसे मोटिवेट करती है, उसका मूड ठीक करने के लिए बीटीएस के बॉयज ओवर लव सॉन्ग पर डांस करती है। वहाँ इकबाल को एडमिट करना पड़ता है। उसके बेहोश होने का रीजन स्टमक अल्सर था। इसके लिए भी डैड उसे ही ब्लेम करते हैं, कहते हैं टाइम पर खाना नहीं खाते हो इसलिए ये सब हुआ, पूरा दिन बस मोबाइल में ही पड़े रहते हो। उसे मोबाइल ले लेते हैं, उसे साइंस ओलंपियाड के लिए प्रिपरेशन करने बोलते हैं। आचा इकबाल को बहुत मिस कर रही थी, सो उसे कॉल करती है, पूछती है, इकबाल तुम ठीक तो हो ना? सॉरी हाँ, मेरे वजह से तुम्हें पूल में कूदना पड़ा। नंबर सेव नहीं था। डैड नाम पूछते हैं। आचा कहती है, तुम तो सच में बहुत बीमार हो, तुम्हारी आवाज़ भी चेंज हो गई है। मैं भी बीमार हूँ, फीवर है, तुमसे बात कर लिया अब ठीक हो जाऊंगी। डैड पूछते हैं, कौन हो तुम, इकबाल की गर्लफ्रेंड? वो कहती है, हाँ इकबाल, इतने जल्दी कैसे भूल गए? डैड कहते हैं, आज के बाद मेरे बेटे को कॉल या मैसेज मत करना, उसके पास इन सब के लिए टाइम नहीं है, उसे स्टडीज पर फोकस करना है। आचा थोड़ी हर्ट होती है, बट देन डैड की बातों का वो ये मतलब निकालती है कि इकबाल उसे लाइक करता है बट अपने डैड से डरता है, इसलिए उसे दूर रहता है। वो मॉम को चिल्ला चिल्ला कर बुलाती है, कहती है, मॉम, इकबाल मुझे लाइक करता है। दोनों खुशी से नाचने लगते हैं। गैलन और रेयान इकबाल से मिलने आते हैं। इकबाल बताता है कि उसे बस अल्सर हुआ है, कल वो डिस्चार्ज हो जाएगा। गैलन कहता है, आचा का केस इतना डेडली था क्या जो तू हॉस्पिटल पहुंच गया? इकबाल को कुछ समझ नहीं आता, कहता है कौन सा केस? गैलन कहता है तुझे नहीं पता, पूरे स्कूल में video वायरल हो गया है। रेयान कहता है अरे वो बेहोश था, उसे नहीं पता होगा, तो उसे video दिखा। video देखकर इकबाल थोड़ा शॉक्ड होता है। नेक्स्ट डे ब्रेक में जुना आचा को चीज़ कुकीज़ ऑफर करता है, वो नहीं लेना चाहती थी बट then उसके बार बार बोलने पर ले लेती है। जुना कहता है ये कुकीज़ दो वीक तक एकदम फ्रेश रहेंगे और तुम्हें मेरी याद दिलाते रहेंगे। आचा को एक आइडिया आता है, वो कुकीज़ लेकर सीधे लाइब्रेरी में इकबाल के पास आती है, उसे कुकीज़ देती है, कहती है ये कुकीज़ दो मंथ तक फ्रेश रहेंगे और तुम्हें मेरी याद दिलाते रहेंगे। उसे खाने को बोलकर वहाँ से जाने लगती है। इकबाल उसे रोकता है, कुकीज़ ले जाने बोलता है। वो कहती है खाओगे नहीं तो फिर से बीमार पड़ जाओगे, हमारे प्यार के लिए तुम्हारे डैड से फाइट कैसे करोगे। डैड का नाम सुनकर इकबाल कंफ्यूज होता है। आचा कहती है मुझे पता है कि तुम मुझे लाइक करते हो बट अपने डैड की वजह से मुझसे दूर रह रहे हो। इकबाल अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाता, उसे बहुत बातें सुनाता है, अपने ख्यालों की दुनिया से बाहर आने बोलता है, क्लियर कर देता है कि वो उसे लाइक नहीं करता और वो उसे कभी डेट भी नहीं करेगा। आचा अपने इमोशन को कंट्रोल करती है, कहती है कोई बात नहीं, आज नहीं तो बाद में तो लाइक कर ही सकते हो ना। इतना बोलकर चली जाती है। लाइब्रेरियन को हमारी आचा के लिए बुरा लगता है, वो इकबाल को देखकर टॉन्ट मारती है, देन उसे गुस्से वाला लुक भी देती है। आचा बाहर आकर इमोशनल हो जाती है। देन एक नेवर गिव अप का पोस्ट देखकर फिर से मोटिवेट फील करने लगती है। लाइब्रेरी में रियान इकबाल को उसके रूड बिहेवियर के लिए बातें सुनाता है। इकबाल उसे चीज कुकीज देकर चुप करा देता है, कहता है तेरे लिए लाया हूँ, ये पूरे एक साल तक फ्रेश रहेंगे और तुझे एक साल तक मेरी याद दिलाते रहेंगे। अमांडा को लाइब्रेरी वाली बात पता चल जाती है। वो आचा को ऐसे बार बार हट होते हुए नहीं देखना चाहती थी। उसे एक आइडिया आता है, कहती है तो उसे भाव दे रही है इसलिए वो भाव खा रहा है, एक वीक के लिए उसे इग्नोर कर देख क्या होता है। आचा को उसका आइडिया अच्छा लगता है। अमांडा उसे चेयरअप करने के लिए चीज कुकीज देती है। आचा कंफ्यूज होती है, ये तो वही कुकीज है जो मुझे जोना ने दिया था और मैंने इकबाल को दिया था। अमांडा बताती है कि ये उसे रियान ने दिया है। देन फ्लैशबैक में देखते हैं रियान उसे प्यार से कुकीज देता है, कहता है ये पूरे दो साल तक रहेंगे और तुम्हें मेरी याद दिलाते रहेंगे। प्रेजेंट में आचा एंड अमांडा कुकीज एंजॉय करते हैं, जो कि जूना दूर से देखता है, खुश होता है, सोचता है कि आचा मेरे दिए हुए कुकीज खा रही है। आचा वियर्डली स्माइल करती है। अमांडा बस कंफ्यूज होकर दोनों को देखती रहती है। नेक्स्ट दोनों फ्रेंड्स इकबाल को इग्नोर करने के प्लान को डिटेल में डिस्कस करने लगते हैं। अमांडा कहती है अगर इन सात दिनों में उस पर कोई असर नहीं हुआ तो तो उसे भूलकर चुपचाप मूव ऑन करेगी। आचा ऐसा करना तो नहीं चाहती थी बट उसे अमांडा की बात माननी ही पड़ती है।
इकबाल को इग्नोर करने का मिशन स्टार्ट हो जाता है बट फर्स्ट डे पर ही हमारी आचा मिशन विशन भूलकर उसके पास जाने लगती है। लकीली अमांडा उसके साथ थी जो कि उसे रोक लेती है। दोनों वहाँ से चले जाते हैं। इकबाल कंफ्यूज होता है कि इसे क्या हो गया, आज इतनी चुप चुप क्यों है।
देन बास्केटबॉल मैच के बाद इकबाल को पानी चाहिए था, तभी आचा पानी पीते हुए उसके पास से जाती है, बट उसके तरफ देखती तक नहीं है। अचानक से भाव मिलना बंद हो जाए तो थोड़ा तो असर पड़ता ही है। इकबाल का भी कुछ ऐसा ही हाल था। सेकेंड डे लाइब्रेरी में दोनों फेस टू फेस आते हैं। आचा को अमांडा की बात याद आती है, उसे इग्नोर करके सीधे वॉशरूम आती है। इकबाल को ऐसे इग्नोर करना अब उसके लिए मुश्किल बनते जा रहा था, बट फिर भी वो अपने आप को संभालती है एंड मिशन कंप्लीट करने निकल पड़ती है। थर्ड डे स्कूल के बाद आचा, इकबाल एंड जोना साइंस ओलंपियाड के प्रिपरेशन कर रहे होते हैं। यहाँ भी आचा उसे इग्नोर करती है। सर आचा को केमिस्ट्री के सम्स देते हैं जो कि वो इजीली सॉल्व कर लेती है। सर दोनों बॉयज़ को कोई भी डाउट हो तो आचा से पूछने बोलते हैं। दोनों साथ में हाथ उठाते हैं, बट हर बार आचा बस जोना के ही डाउट्स क्लियर करती है, इकबाल को इग्नोर करती है। इकबाल थोड़ा फ्रस्ट्रेट हो जाता है। फोर्थ डे भी आचा उसे ऐसे ही इग्नोर करती है। घर पर मॉम आचा का कोरियन मेकअप करने लगती है एंड अमांडा मिशन के अपडेट्स लेने लगती है। आचा कहती है उसने मुझे अटेंशन दिया, उसने मुझसे कैलकुलेटर मांगा। अमांडा कहती है इसे लेन देन कहते हैं, अटेंशन देना नहीं। आचा कहती है अच्छा वेट और भी है। जब सर ने कहा कि ये सम गलत है तब उसने कहा ये सम आचा ने सॉल्व किया है, उसकी गलती है। अमांडा कहती है पागल, इसे इल्ज़ाम लगाना कहते हैं, अटेंशन देना नहीं। आचा कहती है बट उसने मेरा नाम लिया, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। देन आचा एक और इंसिडेंट बताती है जहां इकबाल उसे उसके फेस से इंक रब करने बोलता है। अमांडा एंड मॉम खुशी से चिल्लाने लगते हैं। अमांडा कहती है हाँ अब इसे कहते हैं अटेंशन देना, बंदे पर असर पड़ रहा है। बातें करते करते मॉम का कोरियन मेकअप कंप्लीट हो जाता है, जिसे देखकर आचा वॉज लाइक मॉम ये क्या है। फिफ्थ डे पर आचा उसे इग्नोर करना जारी रखती है, बट देन चुपके चुपके उसकी केयर भी करती है। इकबाल के अल्सर का ट्रीटमेंट अभी भी चल रहा था, वो वीक फील कर रहा था, प्लस उसने कुछ खाया भी नहीं था। आचा नहीं चाहती थी कि वो फिर से बीमार पड़े। वो जुना को अपना टिफिन बॉक्स देती है एंड इकबाल को पास करने बोलती है। बेचारा जुना हट तो होता है बट देन पास भी कर देता है। कहता है खा ले नहीं तो फिर से बीमार पड़ जाएगा। इकबाल को शांति से खाता देख आचा को अच्छा लगता है। थोड़ी देर बाद सर तीनों का एक छोटा सा टेस्ट लेते हैं। एक फॉर्मूला को लेकर इकबाल आचा से झगड़ने लगता है। टाइम अप हो जाता है। सर तीनों को समझाते हैं कि ऐसा झगड़ना नहीं है, टीम वर्क करना है। तीनों क्वेश्चन सॉल्व करने लगते हैं। अचानक से आचा को नोज ब्लीडिंग होने लगती है। जुना नोटिस करता है, सभी डर जाते हैं। इकबाल जल्दी से हेल्प करने आता है। आचा उसे दूर हटा देती है। आज का प्रैक्टिस सेशन कंप्लीट हो जाता है। आचा बीमार थी, सो जुना उसे घर ड्रॉप करना चाहता था, बट आचा का प्लान तो कुछ और ही था। जल्दी से बाहर आकर चुप जाती है। जुना को लगता है कि वो चली गई। वो अपसेट होकर चला जाता है। वो बाहर आती है। इकबाल को लग रहा था कि जुना उसे अकेले छोड़कर चला गया। कहता है तुम इतनी जल्दी जल्दी भाग कर आई, फिर भी तुम्हारा फ्रेंड जुना तुम्हें अकेले छोड़कर चला गया। आचा कुछ नहीं कहती। सर आते हैं। आचा बीमार थी, सो सर इकबाल को उसे घर ड्रॉप करने बोलते हैं। अब आचा स्माइल करने लगती है तो इकबाल को उसका प्लान समझ आ जाता है। वो जल्दी से कहता है सर मेरे पास एक्स्ट्रा हेलमेट नहीं है। सर आचा को उनका हेलमेट देते हैं। इकबाल के पास अब और कोई ऑप्शन नहीं बचता। सर चले जाते हैं। आचा ब्लश करती हुई उसके क्लोज होकर चलने लगती है। इकबाल कहता है इतना क्लोज होना ज़रूरी है क्या?
वो कहती है, तुम्हें पता है, तुम एक Mariposa बटरफ्लाई की तरह हो। तुम्हारे पीछे भागना इजी है, बट तुम्हें पकड़ना बहुत हार्ड है। इकबाल को उसकी गोल गोल बातें समझ नहीं आती, वो उसे सीधे बात करने बोलता है। वो कहती है, ऐसे दूर दूर क्यों भाग रहे हो? हाथ तो पकड़ ही सकते हो ना। वो हाथ आगे करके रखती है। इकबाल उसे अपना बैग पकड़ा देता है। बेचारी का फिर से पोपट हो जाता है। देन वो बाइक स्टार्ट करता है। आचा खुशी खुशी पीछे आकर बैठ जाती है। थोड़ी दूर जाने के बाद बारिश होने लगती है। आचा को ठंड लग रही थी। इकबाल नोटिस करता है। स्माइल करते हुए कहता है, मुझे टाइटली पकड़ लो, ठंड नहीं लगेगी। वो थोड़ी हिचकिचाती है। इकबाल खुद से ही उसे क्लोज लाता है। आचा ब्लश करने लगती है। ट्रैफिक की आवाज़ से उसकी आंखें खुल जाती है। रियलाइज करती है कि ये सब तो बस एक सपना था। पीछे कोई स्टफ काउ बेच रहा होता है। आचा को स्टफ काउ बहुत पसंद थे। वो इकबाल से कहती है, प्लीज़ एक खरीद कर दो। वो सीधे मना कर देता है। सेल्समैन आचा के पास आने लगता है। वो लेने ही जाती है, तभी इकबाल बाइक स्टार्ट कर देता है। बेचारी आचा एंड स्टफ टॉय वाले का पोपट हो जाता है। वहाँ अमांडा एंड मॉम आचा को लेकर बड़े प्राउड फील करते हैं कि अब वो इकबाल को इग्नोर करने लगी है, मतलब वो मेंटली स्ट्रांग हो गई है, कोई उसे हर्ट नहीं कर सकता। बट देन देखते हैं कि आचा फिर से इकबाल के साथ है। घर ड्रॉप करने के लिए आचा उसे थैंक यू बोलती है। वो बैग लेकर जाने लगता है, देन रुक जाता है। आचा को लगता है ये ज़रूर लव कन्फेस करेगा, बट वो सीधे उससे सर का हेलमेट मांगता है। आचा उसे घर पर इनवाइट करती है। वो बस हेलमेट की बात रटे जाता है। आचा कहती है, मेरी मॉम मेरे पसंद के लड़के से मिलकर बहुत खुश होगी, प्लीज़ एक बार उनसे मिल लो। इकबाल कहता है, मुझे तो लगा था कि तुम मुझे इग्नोर करने लगी हो, मुझसे मूव ऑन कर चुकी हो। आचा कहती है, ऐसा अमांडा ने करने बोला था, सात दिन का मिशन था, बट आज फिफ्थ डे पर ही तुम मुझे घर छोड़ने आ गए, तुम पर असर पड़ने लगा है, तो हमारा मिशन कंप्लीट हो गया। इकबाल कहता है, कौन सा असर, मुझ पर कोई असर नहीं पड़ा, ये पाँच दिन मेरे लाइफ के सबसे बेस्ट दिन थे। आशा को पता था कि वो झूठ बोल रहा है। कहती है, मुझे अच्छे से पता है, इन पाँच दिनों में तुमने मेरा अटेंशन बहुत मिस किया। वो सीधे हेलमेट देने बोलता है, देन चला जाता है। अमांडा बाहर आती है, गुस्सा होती है। आशा उसे कहती है, मेरी कोई गलती नहीं है, सर ने कहा था उसे मुझे घर ड्रॉप करने, मुझे लगता है उस पर असर पड़ने लगा है, वो मुझे लाइक करने लगा है, नहीं तो घर छोड़ने क्यों आता। बट अमांडा को ऐसा नहीं लगता। तो आचा इकबाल को कॉल करती है, पूछती है कि वो अपनी मर्जी से उसे छोड़ने आया था कि सर के प्रेशर की वजह से आया था। वो बात को ज़्यादा बढ़ाना नहीं चाहता था, सो कहता है अपनी मर्जी से आया था, बस खुश, चलो फ़ोन रखो। आचा चिल्लाकर मॉम को बुलाती है, गुड न्यूज़ शेयर करती है। इकबाल स्माइल करता है, कहता है जैसी माँ वैसी बेटी। तभी डैड आते हैं, उसे ऐसे देखकर मोबाइल ले लेते हैं, स्टडीज़ पर फोकस करने बोलते हैं। रात को आचा इकबाल को मैसेज करती है, मुझे घर ड्रॉप करने के लिए थैंक यू. डैड मैसेज पढ़कर रख देते हैं। थोड़ी देर बाद फिर से मैसेज करती है, कल मैं तुम्हारे लिए ब्रेकफास्ट बना कर लाऊंगी, लव यू मिस यू वाले भी मैसेज करती है। डैड गुस्से में टाइप करते हैं कि मेरे बेटे का पीछा छोड़ो, बट देन डिलीट कर देते हैं। वो ऑडियो मैसेज करती है। डैड फ्रस्ट्रेट होकर सो जाते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग इकबाल को मोबाइल रिटर्न करते हैं, कहते हैं अब पता चला कि तुम स्टडीज पर फोकस क्यों नहीं कर पा रहे हो, तुम्हारी गर्लफ्रेंड पूरी रात मैसेज पे मैसेज किए जा रही थी।
वो कहता है, वो मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है। डैड कुछ नहीं सुनते, उसे बस साइंस ओलंपियाड पर फोकस करने को बोलकर चले जाते हैं। गुस्से में ब्रेकफास्ट भी नहीं करते। आचा के मैसेजेस देखकर इकबाल को बहुत गुस्सा आता है। बाइक लेकर स्कूल के लिए निकल पड़ता है। वहाँ आचा अमांडा को इकबाल का कॉल रिकॉर्डिंग सुनाती है, जिसमें वो कहता है कि वो अपनी मर्जी से आचा को घर ड्रॉप करने आया था। तभी जुना आता है। स्कूल के बाद मूवी के लिए पूछता है। वो कुछ कहती, इकबाल गुस्से में अंदर आता है। आचा ने उसके लिए ब्रेकफास्ट बनाया था, सो वो एक्साइटेडली उसे देने लगती है। इकबाल उसे उसकी लाइफ से दूर रहने बोलता है, क्लियर कर देता है कि वो दोनों कपल नहीं है, वो उसे लाइक नहीं करता। इतना बोलकर जाने लगता है। आचा कहती है, एक ना एक दिन ज़रूर लाइक करोगे। इस बात से वो और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। उसके बार बार रिजेक्ट करने के बाद भी आचा हाथ धोकर उसके पीछे पड़ी है, इसके लिए वो उसे चीप लड़की बोलता है। आचा हर्ट होती है, कहती है, मैं तुम्हें लाइक करती हूँ इसलिए तुम्हारे पीछे जाती हूँ, चीप लड़की नहीं हूँ। इकबाल कहता है, सेल्फ रिस्पेक्ट नाम की चीज़ नहीं है क्या तुम में? लड़की हो थोड़ा शर्म करो। अमांडा से ये सब और नहीं सुना जाता, सीधे आकर इकबाल से झगड़ने लगती है। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई ये सब बोलने की? वो सुनकर ले रही है, इसका ये मतलब नहीं है कि तुम सही हो। अगर तुम उसे लाइक नहीं करते हो तो उससे दूर रहो ना, उसे घर ड्रॉप करके उसकी केयर करके उसे झूठी उम्मीद क्यों देते हो? इकबाल कुछ नहीं कहता, चला जाता है। देन अमांडा आशा को भी बातें सुनाती है, कहती है चुपचाप क्यों खड़ी थी, उस बदतमीज को थप्पड़ मारना चाहिए था। बट आशा को लग रहा था कि वो ही गलत है, उसे बार बार इकबाल के पीछे नहीं जाना चाहिए था। सो फाइनली वो इकबाल पर गिव अप करने का डिसीजन ले लेती है। आचा ओलंपियाड प्रैक्टिस सेशन के लिए नहीं आई होती। सर के पूछने पर जुना कहता है, सब इस इकबाल की गलती है, आज पूरे क्लास के सामने इसने आचा की इंसल्ट की, इसलिए शायद वो नहीं आई। इकबाल आचा को रिप्लेस करने की बात करता है। जुना उससे झगड़ने लगता है क्योंकि वो अच्छे से जानता था ये केमिस्ट्री में आचा से बेहतर कोई नहीं है। सर दोनों को शांत होने बोलते हैं। तभी आचा आती है। सर उससे पूरी बात पूछते हैं। वो पूरी बात तो नहीं बताती, बस कहती है सब मेरी गलती है, मैं ही बार बार उसे डिस्टर्ब करती थी, बट आई प्रॉमिस आज के बाद उसे थोड़ा भी डिस्टर्ब नहीं करूंगी। फाइनली साइंस ओलंपियाड का दिन आ जाता है। एग्जाम दूसरे सिटी में हो रहा था। सर टीम को लेकर पहुंच जाते हैं, साथ में इकबाल के डैड भी आते हैं। पूरे इंडोनेशिया से सेलेक्टेड टीम प्रेजेंट थे। फर्स्ट राउंड में बस दस ही टीम को सेलेक्ट किया जाएगा। एग्जाम स्टार्ट होता है। टीम कैप्टन जूना सभी क्वेश्चंस को तीन पार्ट में डिवाइड कर देता है। देन सभी क्वेश्चन सॉल्व करने लगते हैं। कुछ देर बाद आशा को फिर से नोज ब्लीडिंग होने लगती है। जूना एंड इकबाल को उसकी चिंता होने लगती है। इकबाल उसे ब्रेक लेने बोलता है, बट आशा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती थी। सभी फिर से पेपर पर फोकस करते हैं। सबसे पहले आशा अपना पार्ट कंप्लीट कर लेती है। देन जूना का भी पार्ट कंप्लीट हो जाता है। जूना आशा को उसका पेपर क्रॉस चेक करने बोलता है। इकबाल गुस्सा होता है, तूने देखा ना उसका नोज ब्लीड हो रहा था, उसे रेस्ट करने दे। आशा कहती है मैं ठीक हूँ। देन जूना का पेपर लेकर चेक करने लगती है। देन जूना भी आशा का पेपर चेक करता है। बस 20 मिनट ही बाकी थे। इकबाल का पार्ट अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ था। जितने भी कंप्लीट हुए थे जूना उसे क्रॉस चेक करने देने बोलता है, बट इकबाल नहीं देता क्योंकि वो पहले कंप्लीट करना चाहता था। देखते देखते 20 मिनट भी बीत जाते हैं, उसका पार्ट क्रॉस चेक नहीं होता। जूना सर से कंप्लेन करता है।
इकबाल कहता है, मेरा पेपर कंप्लीट नहीं हुआ था, इसलिए नहीं दिया। जूना कहता है, जितना हुआ था उतना तो क्रॉस चेक करवा ही सकता था ना। आचा ने मेरे कितने गलतियों को करेक्ट किया। इकबाल कहता है, मुझे क्रॉस चेक करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मेरे सभी आंसर्स करेक्ट है। दोनों झगड़ ही रहे थे, तभी सर को सिलेक्शन डिपार्टमेंट से कॉल आता है। पता चलता है कि तीनों टॉप टेन में पहुँच गए हैं। सभी खुश होते हैं। तभी आचा जो पहले से ही वीक फील कर रही थी, बेहोश हो जाती है। उसे तुरंत हॉस्पिटल ले जाया जाता है। तो पता चलता है ये सब बस स्ट्रेस की वजह से हुआ है, उसे कुछ दिन रेस्ट करने की ज़रूरत है। सर डिसाइड करते हैं कि कल के एग्जाम में बस जूना एंड इकबाल ही पार्टिसिपेट करेंगे, बट इसके लिए उन्हें सबसे पहले कमेटी से बात करनी होगी। वो इकबाल को आचा का ख्याल रखने को बोलकर जुना को अपने साथ चलने बोलते हैं। जुना आचा को छोड़कर नहीं जाना चाहता था। इकबाल उसे याद दिलाता है कि वो कैप्टन है, सो उसे जाना ही पड़ेगा। जाने से पहले वो इकबाल को आचा का ख्याल रखने बोलता है। वो पूरा इवनिंग उसके पास ही रहता है। डैड आते हैं, आचा को लेकर उसे बहुत बातें सुनाते हैं। कल के एग्जाम पर फोकस करने बोलते हैं। आचा सब सुन लेती है, रियलाइज करती है कि इकबाल के डैड उसे कितना ज़्यादा प्रेशराइज करते हैं। डैड के जाने के बाद नर्स आचा का डिनर लेकर आती है। वो दोनों को कपल समझ रही थी, सो इकबाल को उसे उठाकर डिनर कराने बोलती है। उनके जाने के बाद वो आचा को उठाने लगता है, बट वो नहीं उठती। वो डर जाता है, नर्स को बुलाने जाता है। नर्स भागकर आती है, देखती है कि आचा बैठकर आराम से खा रही है। वो इकबाल को इतना ज़्यादा टेंशन लेने मना करती है, देन अपने हाथों से उसे खिलाने बोलती है। आचा मना करती है, नर्स नहीं सुनती, तो दोनों को कपल बनने की एक्टिंग करनी पड़ती है। उनके जाने के बाद आचा उसे जाकर एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करने बोलती है। इकबाल नहीं जाना चाहता था। आचा कहती है, कल हार जाओगे तो फिर से तुम्हारे डैड मुझे ही ब्लेम करेंगे। इकबाल समझ जाता है कि आचा को बहुत पहले ही होश आ गया था और उसने उसके और उसके डैड के बीच हुई सभी बातों को सुन लिया है। आचा उसे अभी के अभी जाने बोलती है, ना चाहते हुए भी उसे जाना पड़ता है। वो होटल रूम में आकर पढ़ने लगता है। कुछ देर बाद जूना आता है, दोनों फिर से झगड़ने लगते हैं। कहीं ना कहीं इकबाल को लग रहा था कि आचा के बिना भी वो लोग जीत सकते हैं। जूना उसे आज के आंसर शीट बताता है, कहता है हम सिर्फ आचा की वजह से ही टॉप टेन में पहुंचे थे, तुम्हारे ऑलमोस्ट सभी आंसर्स रॉन्ग हैं। इकबाल शॉक्ड होता है। नेक्स्ट डे डरा सहमा हुआ इकबाल एग्जाम देने आता है। अपने डैड को देखकर और नर्वस हो जाता है। तभी पीछे से हमारी आचा उन्हें ज्वाइन करती है, जिससे जूना एंड इकबाल दोनों का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। आज मॉम एंड अमांडा भी हमारी क्यूटी आचा को चीयर करने आए होते हैं। एग्जाम एंड होता है एंड इस बार भी तीनों नेक्स्ट राउंड में पहुंच जाते हैं। थर्ड राउंड स्टार्ट होता है, जो कि बजर राउंड था। एक एक करके सभी आंसर्स देते हैं। इकबाल नर्वसनेस की वजह से एक भी आंसर नहीं दे पाता, बट फिर भी आचा एंड जुना की वजह से उनका टीम ये राउंड भी क्लियर कर लेता है एंड टॉप टू में पहुंच जाता है। फाइनल राउंड में दोनों टीम का स्कोर सेम था, सो लास्ट क्वेश्चन जो भी आंसर करेगा वही टीम जीतेगा। इकबाल सम सॉल्व करके बजर प्रेस करता है, बट देन ब्लैंक हो जाता है। हिम्मत करके आंसर बोलने ही जाता है, तो आचा उसे अपना आंसर बोलने बोलती है। वो थोड़ा कंफ्यूज होता है बट लास्ट में वो आचा के आंसर को ही चूज करता है जो कि ऑब्वियसली करेक्ट होता है। एंड इसी के साथ अरवाना हाई स्कूल की टीम जीत जाती है। सभी तीनों के लिए चीयर करते हैं। इकबाल के डैड फर्स्ट टाइम अपने बेटे पर प्राउड फील करते हैं। उन्हें लगता है कि इकबाल के लास्ट आंसर ने ही टीम को जिता दिया। वो इकबाल को अपने फ्रेंड हेनरी से मिलाते हैं जो कि यूएस के फेमस कॉलेज के प्रोफेसर है। वो इकबाल को अपने कॉलेज में फुल scholarship पर एरोस्पेस इंजीनियरिंग करने का ऑफर देते हैं। डैड भी ऐसा ही चाहते थे बट इकबाल को नहीं लगता कि वो डिजर्विंग है। वो आचा को बुलाता है, कहता है लास्ट आंसर इसने दिया, मेरा वाला आंसर गलत था। आचा अपना इंट्रोडक्शन देती है। मिस्टर हेनरी आचा की मॉम किराना को पहले से ही जानते थे। वो इकबाल के डैड से कहते हैं, तुझे याद है वो लड़का जिसने हमें साइंस ओलंपियाड में हराया था? किराना उसी की वाइफ है। इकबाल शॉक्ड होकर पूछता है, डैड आप भी साइंस ओलंपियाड में थे? मिस्टर हेनरी कहते हैं, हाँ, मैं तुम्हारे डैड और तुम्हारी मॉम तीनों एक ही टीम में थे। इसी ओलंपियाड के बाद ही तो तुम्हारे डैड एंड मॉम की लव स्टोरी स्टार्ट हुई थी। आचा की मॉम को लगता है कि इकबाल के मॉम एंड डैड की तरह इकबाल एंड आचा की भी लव स्टोरी यहीं से स्टार्ट होगी। आचा मॉम को चुप होने बोलती है। देन मिस्टर हेनरी आचा को भी scholarship ऑफर करते हैं बट हमारी आचा सीधे मना कर देती है, उसे अब्रॉड नहीं जाना, यही इंडोनेशिया में रहकर चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट बनना है। नेक्स्ट डे स्कूल में आचा सभी को अपने बर्थडे पार्टी में इनवाइट करती है। गैलन एंड रियान को भी करती है। दोनों इकबाल से उसके इनविटेशन के बारे में पूछते हैं तो वो कहता है मुझे इनवाइट नहीं किया और मैं यही डिजर्व करता हूँ। आचा इकबाल को भी इनविटेशन कार्ड खुद ही देना चाहती थी बट अमांडा ने उसे रोक लिया था क्योंकि अमांडा को डर था कि अगर इकबाल ने कार्ड नहीं लिया तो आचा हर्ट होगी, उसका बर्थडे खराब हो जाएगा। सो अमांडा कहती है मैं कार्ड जुना को दे दूंगी, वो इकबाल को दे देगा।
इवनिंग में पार्टी स्टार्ट होता है, एक एक करके सभी आ जाते हैं बट हमारी आचा को तो बस इकबाल का ही इंतजार था। वहाँ फाइनली इकबाल आचा का नंबर सेव करता है। देन उसे बर्थडे विशेस सेंड करने ही जाता है, डैड आते हैं। मिस्टर हेनरी एंड डैड दोनों ही चाहते थे कि इकबाल यूएस में एरोस्पेस इंजीनियरिंग की स्टडीज़ करे। दोनों ने सब डॉक्यूमेंट्स भी रेडी कर लिए थे। तभी हिम्मत करके इकबाल कहता है कि उसे यूएस नहीं जाना, इंजीनियर नहीं बनना। डैड को लगता है कि वो आचा के वजह से पीछे हट रहा है बट हमारे इकबाल को तो साइंस में कभी इंटरेस्ट था ही नहीं। इतने साल तक उसने जो कुछ किया सब डैड के प्रेशर में आके किया, बट अब उसे ये सब नहीं झेला जाता। डैड गुस्सा होते हैं। मिस्टर हेनरी डैड को समझाते हैं जब उसका साइंस में मन नहीं है तो फोर्स करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, उसे जो अच्छा लगता है वही करने दे, हमें उसे सपोर्ट करना चाहिए ना कि फोर्स। डैड को रियलाइज़ होता है कि उन्होंने इकबाल को प्रेशराइज करके बहुत गलत किया। वो इकबाल से माफ़ी मांगते हैं, दोनों का रिलेशनशिप बेटर हो जाता है। वह आचा के डैड उसे वीडियो कॉल करके विश करते हैं। मॉम गैलन एंड रियान के साथ के पॉप सॉन्ग पर डांस करती है। आचा बार बार गेट के तरफ देखती है पर इकबाल नहीं आता। अमांडा कहती है उसे आना होता तो अब तक आ जाता। वह अपसेट होकर केक कट करने जाती है। फर्स्ट पीस मॉम को देती है, सेकंड पीस इकबाल को देना चाहती थी। अमांडा उसे जुना को देनी बोलती है। वो केक देने से पहले पूछती है तुमने इकबाल को मेरा इनविटेशन कार्ड दिया था ना?
जूना कंफ्यूज होता है। आचा समझ जाती है कि अमांडा ने उसे झूठ बोला। उसने जूना को इकबाल का कार्ड कभी दिया ही नहीं। वो जूना को केक देकर ओलंपियाड के टीम वर्क के लिए थैंक यू बोलती है। आचा जानना चाहती थी कि अमांडा ने ऐसा क्यों किया, उसने इकबाल को इनवाइट क्यों नहीं किया। तो अमांडा ने बहुत बार आचा को इकबाल के लिए हर्ट होते हुए देखा है, वो फिर से उसे हर्ट होते हुए नहीं देखना चाहती थी, इसलिए उसने ऐसा किया। बट फिर भी आचा को यह गलत लगता है। तभी गैलन एंड रियान भाग कर आते हैं, कहते हैं बाहर चलो देखो कौन आया है। आचा बाहर आती है, इकबाल को सामने पाती है, रोते रोते उसके पास आती है। बिना इनविटेशन के आने के लिए इकबाल सॉरी बोलता है। आचा बस रोई जा रही थी। वो आचा को उसका फेवरेट स्टफ काउ गिफ्ट करता है, देन उसे थैंक यू बोलता है क्योंकि आज आचा की वजह से ही वो डैड एंड मिस्टर हेनरी के सामने अपने लिए स्टैंड ले पाया। उसे साइंस नहीं पसंद है ये कह पाया। आचा पूछती है फिर तुम्हें क्या पसंद है? वो कहता है वो पसंद है जिसने मुझ पर गिव अप नहीं किया, मुझे बटरफ्लाई समझकर हमेशा मेरे पीछे भागती रही, बट आज वो खुद एक बटरफ्लाई बनी है जिसके पीछे मैं भागना चाहता हूँ। सो आचा क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी? वो हाँ बोलती है। सभी बहुत खुश होते हैं। गैलन तो खुशी के मारे रोने लगता है। देन अमांडा आती है, इकबाल को गलत समझने के लिए माफ़ी मांगती है और साथ में धमकी भी देती है, तुम्हारे वजह से आचा फिर से हट हुई ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जूना आता है, आचा का दिया हुआ केक इकबाल को देता है, कहता है मुझसे ज़्यादा तू डिजर्व करता है। आचा दोनों को शेयर करने बोलती है। देन सभी मस्ती करने लगते हैं। पार्टी के बाद Iqbal and Acha quality time spend करते हैं एंड इस क्यूट से कपल को देखकर मॉम एंड अमांडा खुश होते हैं। मॉम अमांडा से कहती है अब तुम्हें भी अपने लिए ऐसा ही लविंग और केयरिंग पार्टनर ढूंढ लेना चाहिए। अमांडा कहती है ऐसा कोई है ही नहीं। तभी मॉम रेयान के तरफ पॉइंट आउट करती है, कहती है वो देखो वहाँ है, तुम्हें उसे एक चांस देना चाहिए। अमांडा को भी लगता है कि रेयान एक चांस तो डिजर्व करता ही है। इकबाल एंड आचा के साथ अब ये दोनों भी कपल बन जाते हैं एंड डबल डेट एंजॉय करते हैं। एंड इसी के साथ ये क्यूट सी इंडोनेशियन मूवी यहीं पर एंड हो जाती है।